वीडियो जैसे के आप लोग जानते के अंदर हम रोग जाने हैं वह बहुत इंपॉर्टन टापिक्स को डिसकस कर चुके हैं चैप्टर नमबर फॉर हम वोग साट कर चुके हैं इसके अंदर जाना एक्सराइज 4.1 को स्टार्ट करने से पहले मैंने आपको डिटेल के साथ एक तो इसके बाद हम लोग जब एक्सराइज 4.1 आज स्टार्ट करेंगे जो फरस्ट पॉर्शन है मारे पास एक्स्ट्रीमा फ्राम ग्राप्स इसकी जो आप लोग एजी इसको समझ सकेंगे इसलिए जाना वह उस्ट्रेक्स का लिंक मिलेगा निच्छे आपको डिस्क्रिप् करेंगे कैसे फाइंड करेंगे बाई यूजिंग एक्स्रीम वैली थियूरम अपर पस्क्रिप्ट वह उता वह पी आपको शाटकर वे में बताऊंगा ता कि आप क्लीर हो जाए उससे पहले अग्से चैनल पी नहीं हो है पिता कि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि अब भी जुटी ले कहता हूँ आपको इसका रिटिशन मिल सकते विदर विदर टायम सब्सक्राइब करते हैं आज करते हैं तो देखें यह मारे पार पार स्नेक्स वर्म्स गंडोले यहाँ पर आचुका हूं आप यहां पर देख सकते हैं बड़ी खूब्सरत लाग रहे है लेकिन इनको जाना वो स्टार्ट करने से पहले इनके अंदर हम लोग कैसे maximum और minimum find out कर सकते हैं हम लोग देखेंगे यहां पर basically मारे पास नहीं में दिया हो जो theorem number one यहनि कि extreme value theorem इसको समझेंगे कि basically दो मिट में यह होता किया if f is continuous on a closed interval अगर कोई function है वो continuous है इना closed interval a b a से भी तक कोई भी इंटरवल है क्लोज इंटरवल है यहां भी आपके पास फिल्डॉट है यहां भी भी आप फिल्डॉट है यह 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 है और यह बी यह इसलिए बी तानका सारी के सारी इसके इन दर मारे पास continuous है कहीं पर भी मारे पास function discontinuous नहीं हो रहा कहता कि अगर आपके पास इस तरह का function आजा है इंटरवल a b के अंदर क्लोज इंटरवल a b के अंदर तो आपनों कहा कर सकते है यह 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 कहता है इसको डिटेल में जाना मुझे करने के अभी इसी चीज़ को समझें कि जब आपके पास क्लोज इंटरवल में आपके पास तमाब के तमाब वैलिउज जाना वो exist का रही है तो आप लोग उस ग्राफ से उस फंक्शन के जिरे एजिली मेक्सिमा और मिनिमा कर सकते हैं अब हम वह जानव अपनी कोशेंख की तरफ चलते हैं कहा का पर मारे पास मैक्सिमा वैलिउ मुझूद है कां का मरे मारे पास मीनिमा क्लोज इंटरवल भी नेन एक्स्प्लेन हो यूर एक्स ऑंजर निस कॉंसिस्टेंट विजूरम नुम्बर वन कहते हैं जी अक्सी वैल्यूज यह उना इसके इंदर आप लोगों को फाइंड करनी है यहां पर यहां पर एक सामने जाना वो इस फंक्शन की जो फंक्शन मार प इसकी उपर जाना है तो एक उपर जाना हो इसकी सफ़से नीची जाना आप नजरा रहा है सबसे नीचे ग्राफ जो आ रहाए हुँ जे हो इसका बहुत आरह है यहां पर जिसका मतभले है कि एप सुलीव मैंसे टू और एप सुलीट मैक्सिमाइड भी B के सामने यहां पर साबसे उपर ग्राफ है और यहां पर ग्राफ साबसे नीचे है तो आपको यहां में लिख सकते हैं कि एबसुल्यूट मैक्सिमम और आपको यहां में लिख सकते हैं जी एबसुल्यूट मिनिमम तो देखें जी सबसे पहले absolute maximum जनवा आपके पास जनवा at x is equal to b के उपर है और आपके पास जनवा absolute minimum कहां पे at x is equal to c2 की उपर है यह हमारे पास basically maximum minimum के हमने बात की अब क्यों है जी क्योंकि हम यहां पर maximum भी आपके पास जनवा exist का रहा है minimum exist भी का रहा है उसकी reason हमने देनी है तो reason यह है कि जब हमारे पास जनवा function continuous है a से बी तक close interval है उसका मतलब है तो theorem one है तमाम के तमाम values continuous हैं जिसका मतलब है कि आपको maximum भी मिलेगा और minimum भी मिलेगा अब यहां पे एक point जाना वो समझने वाला है कि अगर जाना वो जो theorem one का hypothesis है वो मतलब नहीं करता जाना वो उसको follow up नहीं होता तो क्या फिर हमारे पास maximum minimum में मिल सकता है कि नहीं मिल सकता देखें यहां पे एक चीज आपने समझ नहीं है कि अगर हमारे पास function A से B तरोज इंटर्वल है continuous है तो हमें 100% maximum भी मिलेगा और हमें minimum भी मिलेगा लेकिन अगर जाना वो hypothesis जाना वो guarantee वहां पे नहीं हो रहा इसका जाना वो theorem one का follow up नहीं हो रहा तो फिर हमें may or may not फिर हमें maximum minimum मिल भ था तो जब हम five six question करेंगे फिर यहां पर आपको बताएंगे तो यह मारे बस बेसी चीज थी अब question में आते हैं यह question इतना ही था maximum बताया मिनीमा बताया और क्यों इसका रही है इसके अंदर भी तक तक मां की तक हमारे पस्कांटिनूस है तो यहां पर भी ओविसली हमें maximum भ पास कहां पर है जी? मैकसीमा एट सबसे यहां भी मैकसीमा है जी c के ओपर at x is equal to c यह मारे पस x x is x के ओपर c के ओपर सबसे ओपर जा रहे है मारे पस graph maximum add x is equal to c और आप लोगे सबसे और दोनों मैकसीमा पी इसका रहे हैं क्योंकि जणव आपके पस function जनवा कांटिनूस है फाम इंटरवल a to be ok, simple a easy है next हम बात करें करें कि question number three की कि इसमें कहता है जी आपके पास a से b तक function continuous नहीं है ठीक है जहां पे आपके देख सकते हैं कि ए भी आपके पास जन्व वो इसमें इंक्लूड नहीं को कि यहाप फोल्ड आट है बी भी आपके पास निक्लूड नहीं है इसलिए यहाँ पर आपको अपको मैक्सिमा मिल रहा है जी एक्स इस इकल दूड दूड पर मैक्सिमा तो मिल रहा है लेकिन आपको मीनिमा नहीं मिल रहा तो इसका मतलब यह है कि अगर जनुड़ आपके पास यह फॉर की पास करते हैं इसके में आप लोग देख सकते हैं कि यहां पर भी आपके पास ओपन इंटरवल यहां पर भी यहां पर आपको एक्स्ट्रीम वैल्यूज नहीं मिल रही ना तो आपको एक पर मैकस्ट्रीम वैल्यू मिल रही है ना तो मैकस्मा एकुर्ण मा्या करते है उसकी रिजन मैंने आपको बता दी है कुए यहां आपको त्योरल इसको साटिस्पाइड करता है उसका है पो थीजिदन exceeds नहीं करता क्राइव में आपके बात को पास और तो फंक्षिन कांटिनूस नहीं रहा लेकिन फिर भी जनव आप लोग यहां पर देख सकते हैं कि आप लोग आप लोगे कमक्षिमा भी मिलते हैं руки मैं आपको समझाता हो मैंसी माइस C qlc माक्सिमा एक्स इक्स इकुल डू़ सी और मिनिमा एट- ऐक्स इकुल डू़ ये अब यहां पर देखें जी मैंने आपको जब पर फर्स क्रशन की बात कहा रहे थे मैंने आपको बताया कि अगर जैनुप अपके पास फंक्शन कांडियूस होगा तो आपको मैक्सिमा भी तो फिर में और में नाट फिर आपको मैक्सिम और मिनिमम मिल भी सकता है नहीं भी मिल सकता इसके-अनधर भी आप-णक्र value millary at x is equal to a minimum value millary at x is equal to c लेकिन function यहाँ पर जाना वो continuous नहीं है function continuous ना भी और फिर भी आपको मिल सकती है नहीं भी मिल सकती है तो यहाँ भी आपको लिख सकते हैं जी यहाँ पर लिख लेता हूं maxima maxima आपको मिल रहा है at x is equal to a के उपर और minima आपको मिल रहा है at x is equal to c के उपर लेकिन यहाँ वो function आपको बस continuous नहीं है this is the final question of question number six का final answer सारी की सारी values मैंने आपको जाना वो detail के साथ समझाया बहुत ही short lecture था लेकिन मैंने briefly इसको explaining कि ता कि आपको each and everything के लिए समझ आ जा जाए अगर आपको लेक्टर लेक्टर सब्क्राइब लाजमी किया अगर आपने फेंड़ से फैमिली सा लाजमी शेयर किया करें इस तरह कि मैं interesting videos नेक्स भी आपको लेक्या आता रहूँगा इसलिए अगर आपको क्यूरियो थी आपको comment section में पूर सकते हैं instagram पर जाइन कर सकते हैं instagram का link में लेगा नीचे आपको description में इस तरह इलाव अगर आप WhatsApp group जाइन करने के लिए भी आप लोग मुझे instagram पर राप्ता कर सकते हैं तो मिलते हैं शाला नेक्स लेक्टर में तब तक लिए अलाफिस